बदलते दौर के साथ महिलाएं आगे बढ़ रही हैं पुरुषों के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रही हैं ड्यूटी के साथ घर भी बकू भी संबाल रही हैं आज हम आपको मिलवाएंगे ऐसी ही महिलाओं से जो आपके जीवन में प्रेण्णा का स्त्रोत्र जरूर से बन सकती है ऐसा कहा जाता है कि नारी ठान ले तो क्या नहीं कर सकती और हेरत की बात ये है कि फिर वो चाहे चांद पे जाना हो या ओटो चलाने की बात हो बस इसी बात का सबूत है यहां खड़ी ये लड़किया जिनके हाथ में है पेट्रोल की पाई एक तरह से देखें तो ये लोगों की रफ्तार बनाए रखती है और बस ये महिलाई यही मानती है कि कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता हर काम, हिम्मत और होसले के साथ करे तो जग जीच सकते हैं आईए सुनते हैं कि इनका क्या मानना है कैसे काम करती है ये खाली में और ममी हैं तो करना पड़ता है और गंधी नजर से बहुत जाद है देखते हैं इसको कैसा फेलिंग होता है वो फुद ही जानती है लेकिन इज़स्जत मिले तो उसके लिए बहुत अछा होता है वो बिन्दा अच्छे से रह सकती है जोप भी कर सकते हैं, बस उसके लिए कंफिटिबल होना चीह है, अज होजेगा. इतना महत्म का काम करते देख, तेल भरने जो पेट्रोल पंप पर आते हैं, बेभी आश्यारे होगते हैं, लेकिन सब का मानना है कि महलाएं ठाने तो सब कुछ कर सकती हैं. पर किसे नहीं मेजन भी नहीं किया होगा, कि हाँ पर महला ही इकाम करती होगी. बट अच्छा लगा और बाखी जो लेडी जे फिल फ्री नहीं करती थी, कि ही यहां पर आना और जेंस के सातमें कैसा बीयेव करना, कैसे बात शेराना. तो अभी अच्छा लग रहा है कि उनके साथ में हम नॉर्मली बात कर सकते हैं और यहां पर कभी भी हा गर कि हम आईल भरवा सकते हैं इनके लिए सर्फ इतनी सी बात निव के पथर हैं हम, रा के पथर नहीं खुद को तराश के बने हैं ये महनत की मूरत है अच्छे आदाईश और स्वा निर्भर समाज के लिए ये महिलाएं उमीद की चिंगारी है हौंसले बुलंद कर रास्तों पर चल दे तुझे तेरा मुकाम मिल ही जाएगा आज की कहानी से शायद आपके जीवन में थोड़ी बहुत प्रेणा आपको जरूर मिली होगी सहयोगी कौतम के साथ स्वाम्य सिंग एहमता बार गुजरात तक